नमस्कार साथियों, आज हम न्यूज़पेपर के एक आर्टिकल को डिकोड करेंगे। 2024 में जो election हुए हैं उसके ऊपर रोजाना न्यूज़पेपर में आर्टिकल आते हैं, तो मैं आपको न्यूज़पेपर का आर्टिकल रीड कराऊँगा और साथ-साथ कुछ सेंटेंस आपको ट्रांसलेशन भी कराऊँगा। अलग से कुछ एग्जाम्पल जो बहुत ईजी होंगे मैं आपको कराता चलूँगा। तो दोनों चीज़ होंगी, ट्रांसलेशन और रीडिंग। डिफिकल्ट वर्ड्स मैं आपको बतलाता चलूँगा। जो परफेक्ट टेंस होता है उसमें अगर हम टू लगाते हैं तो वो मजबूरी वाले बन जाते हैं। ये सेंटेंस मैं आपको कराऊँगा। तो शुरू करते हैं। फर्स्ट सेंटेंस देखते हैं। प्रत्येक कुछ वर्षों में लोग तय करते हैं उन्हें कौन प्रतिनिधित्व करेगा। देखो पहले बनाओ प्रत्येक कुछ वर्षों में, इसका क्या हो गया, प्रत्येक, एवरी फ्यू इयर्स लोग तय करते हैं। पहले इतना बनाते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट में। भाई वर्ब क्या है, तय करना, डिसाइड। और सीधी चीज है, ये छोटा सेंटेंस है, ये हो गया लोग सब्जेक्ट, आसानी से बन जाएगा पीपल डिसाइड। अगला देखो, उन्हें कौन प्रतिनिधित्व करता है, ये इनडायरेक्ट में है, इसमें क्वेश्चन वर्ड नहीं आया है, क्वेश्चन वर्ड नहीं आया, कौन है, क्वेश्चन वर्ड नहीं आया। इसमें पहले देखो वर्ब क्या है, प्रतिनिधित्व करना। प्रतिनिधित्व करना होता है रिप्रेजेंट। ये वर्ब किसके लिए आया है, दो व्यक्ति हैं, एक तो उन्हें और कौन। ये प्रतिनिधित्व जो है ये किसके लिए यूज हुआ है, कौन कर रहा है, सीधी चीज है कौन कर रहा है, ये कौन ही है, तो सब्जेक्ट हो गया कौन। इस सेंटेंस को देखो आप, प्रत्येक कुछ वर्षों में, एवरी फ्यू इयर्स, ये अलग से हो गया एवरी फ्यू इयर्स लोग तय करते हैं, प्रेजेंट डेफिनेट पीपल डिसाइड। कौन प्रतिनिधित्व करेगा, उन्हें कौन प्रतिनिधित्व करेगा, तो हु सब्जेक्ट हो गया कौन, फ्यूचर इंडेफिनिट में will represent first form है, कौन प्रतिनिधित्व करेगा उन्हें, उन्हें के लिए हमने ऑब्जेक्टिव फॉर्म लगाई है, ये ऑब्जेक्टिव फॉर्म है देम। कौन उनका प्रतिनिधित्व करेगा या उन्हें कौन प्रतिनिधित्व करेगा, तो इसमें सब्जेक्ट क्या है हु और ऑब्जेक्ट है देम। अगला देखो, पंजीकृत मतदाता मतदान केंद्रों पर अपना वोट डालते हैं। देखो सबसे पहले जो है वर्ब को ढूंढ लो, अगर सब्जेक्ट समझ में ना आए तो वर्ब तो हमें पता लगी जाएगी। वर्ब क्या है, डालते हैं। प्रेजेंट डेफिनेट में वोट डालने के लिए हम कास्ट लगाते हैं। और ये वर्ब किसके लिए यूज हुआ है, कौन वर्ब जो है यूज कर रहा है, किसके लिए यूज हुआ है, पंजीकृत मतदाता। पंजीकृत मतदाता को कहते हैं रजिस्टर्ड वोट्स। और वोट डालने के लिए क्या आएगा, कास्ट, और वोट के लिए क्या था, वोट्स ही आएगा। तो पंजीकृत मतदाता रजिस्टर्ड वोट्स, प्रेजेंट डेफिनेट में कास्ट डालना हो गया, अपना वोट। मतदाता कई सारे हैं वोटर्स, तो दे मान रहे हैं यहाँ पे, दे के अपने की English their, cast their votes मतदान केंद्रों पर, एट पोलिंग स्टेशंस, मतदान केंद्रों पर। देखो इसे एक बार, नेक्स्ट देखते हैं।
मतदाताओं को अपने वोट डालने के लिए वैध पहचान पत्र प्रस्तुत करना पड़ता है। देखो वैध पहचान पत्र, वैलिड आइडेंटिफिकेशन, ठीक है, कार्ड लिख सकते हैं, वैलिड आइडेंटिफिकेशन कार्ड, वरना इतना भी काफी है ये। वर्ब क्या है इसमें? प्रस्तुत करना पड़ता है, ठीक है। और ये वर्ब जो है ये किसके लिए आया है? मतदाताओं को। प्रस्तुत करना क्या होता है? प्रेजेंट या शो, शो करना पड़ता है या फिर प्रेजेंट। तो सब्जेक्ट हो गया मतदाताओं को। अच्छा ये सेंटेंस कुछ अलग है, प्रस्तुत करना पड़ता है, प्रस्तुत करना तो प्रेजेंट या शो कुछ लगा दें, पड़ता है मजबूरी सी लग रही है कुछ हल्का सा, हम जो है ज्यादा स्ट्रेस देना, पड़ता है। तो जो पड़ता है मजबूरी वाले सेंटेंस होते हैं उसमें परफेक्ट में आप टू लगा दो, ठीक है। प्रेजेंट परफेक्ट में जो होता है हैज टू हैव टू, और मजबूरी अगर पास्ट में है, जैसे मुझे पढ़ना पड़ता है, आई हैव टू स्टडी, मुझे पढ़ना पड़ा, पास्ट में बना रहे हैं, पास्ट में पढ़ा था, था छिपा हुआ है, I have to study, I had to study. और अगर फ्यूचर में मजबूरी हो तो फ्यूचर परफेक्ट में टू लगा दो, will have to, shall have to, तुम्हें जाना पड़ेगा, you will have to go, तुम्हें जाना पड़ेगा। तो जो परफेक्ट टेंस है उसमें टू लगा दो तो मजबूरी हो जाएगी, पढ़ने का सेंस आया था, कुछ स्ट्रेस ही आता है। तो सेंटेंस को देखते हैं, voters have to present, present हो गया प्रस्तुत करना, या have to show valid identification, वैध पहचान पत्र, ठीक है, कार्ड हमने नहीं लिखा, वैलिड आइडेंटिफिकेशन अपने वोट डालने के लिए, डालने के लिए टू कास्ट, कास्ट होता है डालना, टू कास्ट दियर वोट्स, अपने वोट। तो दियर आया है यहाँ पे क्योंकि वोटर्स जो है कई एक सारे हैं, और वोटर्स कई एक सारे हो गए तो दे, दे के अपने की इंग्लिश क्या होती है दियर, वोटर्स माने दे, दे के अपने की इंग्लिश दियर। इसे एक बार देख लो, मजबूरी वाला सेंटेंस है ये, आगे सेंटेंस मैं आपको कराऊंगा, अलग से कराऊंगा कई सारे सेंटेंस। अगला सेंटेंस जो है इसको मैं ट्रांसलेट नहीं कराऊंगा, इसको थोड़ा समझो क्योंकि कुछ सेंटेंस ऐसे ही आएंगे। इन अर्लियर टाइम्स, पुराने समय में, इन पास्ट, लीडर्स, नेता, did not have to face, सामना नहीं करना पड़ता था। देखो डिड के साथ में हमने हैव टू लगा दिया तो मजबूरी आ गई, नहीं करना पड़ता था पास्ट में, डिड है पास्ट इंडेफिनिट का नेगेटिव में बनाया है और हैव टू यूज करा है। डिफिकल्टीज, मुश्किलों का, इन विनिंग, जीतने में, पुराने समय में नेताओं को जीतने में मुश्किलों का सामना नहीं करना पड़ता था। ये जो सेंटेंस है जो हमने पास्ट में बनाया, मैंने आपको बताया था परफेक्ट टेंस में अगर टू लगा दो तो मजबूरी हो जाती है। जैसे पास्ट परफेक्ट में टू लगा दिया तो पास्ट में मजबूरी हो गई, तुम्हें पढ़ना पड़ता था, यू हैड टू स्टडी, तुम्हें पढ़ना पड़ता था। अच्छा अगर नॉट हो, नेगेटिव में हो तो कैसे बनाओगे, you had not to study. लेकिन इसे हम पास्ट जो है इंडेफिनिट में बना सकते हैं नेगेटिव करके, वो इस तरह से बनेगा, यू Did not have to study. अब यहाँ पे स्ट्रक्चर समझ लो, did not, did के साथ में फ़र्स्ट फॉर्म लगाई हैव, फ़र्स्ट फॉर्म होती है हैव, सेकंड फॉर्म हैड और third form had. Did not have to study, तुम्हें पढ़ना नहीं पड़ता था, तुम्हें पढ़ना नहीं पड़ता था। अगर इसमें नॉट लगा दें, तुम्हें पढ़ना नहीं पड़ता था, you had not to study, तुम्हें पढ़ना नहीं पड़ता था। और नीचे वाले में भी you did not have to study, तुम्हें पढ़ना नहीं पड़ता था। तो ये जो सेंटेंस है leaders did not have to face, leaders को election जीतने में मुश्किलों का सामना नहीं करना पड़ता था, इसे हम ऐसे भी बना सकते हैं, leaders had not to face. थोड़ा मुश्किल है लेकिन इस तरह के सेंटेंस कई बार जो होते हैं वो आ जाते हैं Competition में। नेक्स्ट देखते हैं फोर्थ, तुम्हें पढ़ना पड़ता है। देखो प्रेजेंट में, प्रेजेंट में मजबूरी है तो हैज टू have to, ध्यान रखना, has to have to present में, पास्ट में मजबूरी है तो Had to, और फ्यूचर में मजबूरी है तो will have to shall have to. ये मैंने लिख दिया है प्लस करके will have to shall have to, ये फ्यूचर में मजबूरी आ जाएगी, तुम्हें पढ़ना पड़ेगा। तो पहले सेंटेंस को देखते हैं, तुम्हें पढ़ना पड़ता है। देखो बहुत आसान है, you present में मजबूरी, have to study. Next है उस, उसे कठिन कार्य करना पड़ता है। ये दो तरीके से मैं आपको बनाऊँगा। उसे कठिन कार्य करना पड़ता है, उसे मीन्स ही, ठीक है, पड़ता है, ही हैज टू, करने के लिए लगा दिया do, he has to do hard work, ये हो गया कठिन कार्य। इसको दो तरीके से देखो, ये एग्जाम्स में आ जाते हैं। ये वो सेंटेंस हैं जिन्हें आप ट्रांसलेशन में कर रहे हो, लेकिन यही चीज जो होती है एरर में आ जाती है। इसे इस तरह से करते हैं, ही हैज टू से वर्क हार्ड। यहाँ वर्क जो है ये वर्ब के तौर पे यूज हुआ है, कार्य करना, हार्ड हो गया मुश्किल, अलग से ये मुश्किल, ये एडवर्ब के तौर पे यूज हुआ है। तो यहाँ पे जो था डू अलग से लगाया था verb, he has to do hard work, उसे हार्ड वर्क कठिन कार्य करना डू पड़ता है, ठीक है, परफेक्ट में टू लगा दिया, मजबूरी हो गई। यहाँ पे हमने बनाया है डू हटा दिया और यहाँ पे वर्क जो है ये वर्ब है, और यहाँ पे वर्क जो था ये नाउन था, वर्ब यहाँ पे डू लगाया था, ये वर्ब है और नाउन था ये वर्क। यहाँ पे वर्क जो है ये वर्ब है। अगले सेंटेंस में ही हैज टू वर्क, उसे कठिन कार्य करना पड़ता है, कठिन के लिए हमने हार्ड लगा, जो है हार्ड लगाया है। तो अगर हार्ड को हटा दें तो ही हैज टू वर्क, उसे कार्य करना पड़ता है, इतना हो जाएगा केवल, उसे कार्य करना पड़ता है, मजबूरी है, और हार्ड आ गया तो मुश्किल। तो दो तरीके से बनाया, ऊपर वाले सेंटेंस में वर्क जो है वो नाउन है और नीचे वाले सेंटेंस में जो वर्क है वो वर्ब है। इसे आप देख लो, बहुत इजी सेंटेंस है, लेकिन कई बार क्या होता है, दिक्कत कर देते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, मुझे यहाँ इंतजार नहीं करना पड़ता। देखो इसे भी हम जो है नॉट में दिया हुआ है, तो प्रेजेंट परफेक्ट में टू लगा के बनाओ, ठीक है। हैव नॉट टू ये बनाना है या फिर दूसरे तरीके से बना सकते हो, डू नॉट हैव टू, ठीक है। मुझे I have not to wait here, मुझे यहाँ हेयर इंतजार नहीं करना पड़ता है। हैव नॉट टू मजबूरी आ गई, हैव नॉट टू जो परफेक्ट है उसमें जो है हैव टू हैज टू का यूज करते हैं, नॉट लगा दिया बीच में। लेकिन इसे प्रेजेंट डेफिनेट भी बना सकते हैं, आई डोंट, और ये फर्स्ट फॉर्म यूज करते हैं। भाई प्रेजेंट इंडेफिनेट में क्या होता है, फर्स्ट फॉर्म यूज करते हैं, I don't have to wait here. ये स्ट्रक्चर थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड हो जाते हैं, लेकिन ध्यान रखो जब आप Competition की तैयारी कर रहे हो तो थोड़ा ध्यान रख लो आप। नेक्स्ट है, उसे भोजन पकाने की जरूरत नहीं पड़ती। तो उसे, उसे के तौर पर हम शी मान लेते हैं, शी मजबूरी है, नहीं भी दिया हुआ है। देखो हैज नॉट टू का यूज करना है, और दूसरा जो है शी के साथ में डज नॉट के सेंस में हम बनाएंगे। पहले देखते हैं she has not to cook meal, उसे पकाने की जरूरत नहीं पड़ती, उसे भोजन पकाने की जरूरत नहीं पड़ती। भोजन के लिए मील आ गया, पकाना कुक, और हैज नॉट टू क्या मजबूरी आ गई, नहीं पड़ती। दूसरा प्रेजेंट इंडेफिनेट का नेगेटिव बना, शी डज नॉट, नेगेटिव है शी डज नॉट, और हैव आ गई यहाँ पे फर्स्ट फॉर्म। तो जो प्रेजेंट डेफिनेट का नेगेटिव का रूल है बिल्कुल सेम कर लिया है, हैव यहाँ पे फर्स्ट फॉर्म के तौर पे आ गई, और हैव टू से पता लग रहा है कि ये मजबूरी दिखला रहा है जो है प्रेजेंट में, क्योंकि ये डज नॉट यूज हुआ है प्रेजेंट इंडेफिनेट बना है। देख लो इसे एक बार, फिर अगला करते हैं हम। सात सेंटेंस हो गए, लास्ट है एट्थ, क्या उन्हें वहां इंतजार करना पड़ता। अब यहाँ पे क्या, क्या उन्हें वहां इंतजार करना पड़ता है, है छिपा हुआ है, ठीक है, मान लेते हैं प्रेजेंट में ही बनाना है हमें। क्या, क्या के तौर पे देखो क्या है, शुरू में मजबूरी वाला सेंटेंस है तो हैव से बनाएंगे, हैव फिर सब्जेक्ट लगा दो, हैव दे टू, और दूसरा प्रेजेंट डेफिनेट में भी बना सकते हो। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होते आते हैं, बस एक बार देख लो, कम आते हैं Competition में। अगला जो है आगे हम जो है फिर आर्टिकल को स्टडी करेंगे। Have they to wait here, क्या हैव, क्या उन्हें इंतजार करना पड़ता है, तो हैव टू की वजह से हमें पता लग गया कि ये मजबूरी है, पड़ता, और ये प्रेजेंट डेफिनेट बना लिया क्या। अब यहाँ पे जो है हैव टू, ये फर्स्ट फॉर्म कर दिए, first form, do they have to wait here there, क्या उन्हें वहां इंतजार करना पड़ता है। नेक्स्ट अब आर्टिकल को देखते हैं न्यूज़पेपर का, in the current political climate, जो करंट राजनीतिक क्लाइमेट है, हिंदी में नहीं बना, बना रहा हूं मैं क्योंकि कुछ वर्ड ऐसे होते हैं जो इंग्लिश में ही आप ध्यान रखो, हिंदी में करना होना और ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। कैंडिडेट्स हैव टू, मजबूरी आ गई, कैंडिडेट्स को पड़ता है। एक्सर्ट कंसीडरेबल एफर्ट, एफर्ट क्या है, नाउन, प्रयास, कंसीडरेबल बहुत ज्यादा, कंसीडरेबल बहुत ज्यादा प्रयास लगाने पड़ते हैं, ये वर्ब है, एक्सर्ट मीन्स वर्ब, मैं आपको यहाँ पे बतलाऊंगा। तो यहाँ पे लगाना, कंसीडरेबल एफर्ट, कैंडिडेट्स को बहुत ज्यादा कंसीडरेबल एफर्ट बहुत ज़्यादा प्रयास लगाने एग्जर्ट बहुत ज़्यादा प्रयास लगाने पड़ते हैं to secure victory victory noun है, जीत पाने के लिए। To get victory secure means get to get victory तो फ़र्स्ट फॉर्म आ गई है टू गेट विक्ट्री या टू सिक्योर विक्ट्री आ गया the party party that wins देखो ये जो सेंटेंस है that wins the most seats in parliament ये जो है सबऑर्डिनेट क्लॉज है, अगर इसे हटा भी दोगे तो ये जो है the party chooses the prime minister ये है इतना। द पार्टी ये सब्जेक्ट हो गया chooses the prime minister present definite में पार्टी प्राइम मिनिस्टर को चुनती है। पार्टी को एक माना है प्रेजेंट डेफिनेट है सिंगुलर सब्जेक्ट है तो हमने जो है इसमें ई एस लगा दिया। और ये जो बीच में है, ये अलग से जोड़ा हुआ है, ये सबऑर्डिनेट क्लॉज है पार्टी दैट जो विच विंस प्रेजेंट डेफिनेट है सिंगुलर है पार्टी विंस एस लगा दिया द मोस्ट सीट्स सबसे ज़्यादा सीट्स इन पार्लियामेंट पार्लियामेंट में। तो ये जो सेंटेंस है, इसमें बीच में एक अलग से सेंटेंस जोड़ दिया, जिसे कहेंगे हम सबऑर्डिनेट क्लॉज उसे आप हटा दो तो मीनिंग में फ़र्क नहीं पड़ेगा। आगे it is a fundamental aspect of democracy fundamental होता है आधारभूत इंपॉर्टेंट फंडामेंटल ठीक है? मेन ये एक फंडामेंटल एस्पेक्ट एस्पेक्ट होता है पहलू एस्पेक्ट पहलू को कहते हैं, एक तरीके से पार्ट कह सकते हो। ये एक फंडामेंटल पार्ट एस्पेक्ट पहलू है डेमोक्रेसी का, प्रजातंत्र का एज क्योंकि एज माने क्योंकि के लिए भी होता है, जैसे और क्योंकि के तौर पे भी होता है, यहाँ पे क्योंकि है। वोटर्स डिसाइड प्रेजेंट डेफिनेट में वोटर्स प्लूरल है तो एस नहीं लगाया। वोटर्स डिसाइड करते हैं the future of the country country का भविष्य। यहाँ पे वर्ड आया था एग्जर्ट एग्जर्ट माने क्या था? प्रयास हो गया और ये करना, यहाँ पे तक करना। तो एग्जर्ट माने क्या होता है? प्रयत्न करना ट्राई बल लगाना, जब बल लगाते हैं एग्जर्ट प्रेशर प्रयास करना। ये जो होता है ज़्यादातर फिजिक्स में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, बल लगाना, बल के लिए प्रयास करना। तो एग्जर्ट जो होता है, इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। She had to देखो मजबूरी वाला सेंटेंस है पास्ट परफेक्ट में टू लगा के बनाया she had to exert a lot of pressure उससे बहुत ज़्यादा प्रेशर जो है लगा, बल लगाना पड़ा to lift the heavy box infinitive है उठाने के लिए लिफ्ट हैवी बॉक्स भारी बॉक्स को उठाने के लिए उसे शी उसे बहुत ज़्यादा प्रेशर लगाना पड़ा, उसे बहुत ज़्यादा प्रयास करना पड़ा। तो यहाँ पे क्या प्रयास करना पड़ा, she had to exert प्रयास करना। एक्सर्शन प्रयास बल, देखो वर्ब पता है तो नाउन आपको पता रहेगा। बल ये नाउन हो गया, प्रयास नाउन हो गया, प्रयत्न नाउन हो गया, तो नाउन याद करने की ज़रूरत नहीं है, इसका हिंदी में मीनिंग बस इतना ध्यान रखो, एग्जर्ट का नाउन एक्सर्शन होता है। His exertions during the race, उसका जो प्रयास था रेस के दौरान, हिज एक्सर्शंस उसके जो प्रयास थे रेस के दौरान, लेफ्ट हिम एग्जॉस्टेड, उसने थका दिया, लेफ्ट हिम उसे थका दिया, एग्जॉस्टेड मीन्स थका दिया, लेफ्ट उसे जो है पास्ट इंडेफिनिट में उसे थका दिया, लेफ्ट जो है छोड़ने के सेंस में जो फिट नहीं बैठा उसे थका दिया।
तो एग्जर्ट वर्ब हो गया, ठीक है, प्रयास, प्रयास करना, बल लगाना, प्रयत्न करना, और एक्सर्शन नाउन हो गया। बस इसका नाउन ध्यान रखो, इसी का जो है। हाँ, आगे देखते हैं हम। The 2024 Lok Sabha elections have a significant moment in India's democratic journey. 2024 Lok Sabha elections have a significant moment. इसका हिंदी में मतलब निकालना थोड़ा अजीब होगा। जैसे ये सेंटेंस है पास वाला, I have a cow, मेरे पास गाय है। Have a significant moment, 2024 election के खास सिग्निफिकेंट इंपॉर्टेंट मुख्य क्षण है, मुख्य इंपॉर्टेंट मोमेंट है। In India's democratic journey, Bharat की राजनी, भारत की प्रजातांत्रिक यात्रा में, जर्नी, जर्नी नाउन है, भारत की प्रजातांत्रिक, ये एडजेक्टिव है। डेमोक्रेसी नाउन होता है प्रजातंत्र, डेमोक्रेसी नाउन, और इसका एडजेक्टिव होगा डेमोक्रेटिक जर्नी। भारत की प्रजातांत्रिक यात्रा में 2024 के election have a significant moment, एक मुख्य क्षण है, एक मुख्य मोमेंट है। हिंदी में करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, तो इसे इंग्लिश के सेंस में ज्यादा अच्छा होगा, समझो आप। भारतीय जनता पार्टी, पार्टी का नाम है, सिंगुलर है, हैज इमर्ज्ड, ये प्रेजेंट परफेक्ट में Emerge, उभरी है, ठीक है, प्रकट हुई है, उभरी है, कुछ भी निकालना है। एज द लीडिंग फोर्स, एक लीडिंग फोर्स के तौर पे, एक मेन फोर्स के तौर पे, फोर्स नाउन है और लीडिंग यहाँ पे एडजेक्टिव है, इंग फॉर्म से बना है। As the main force, main force के तौर पे या फिर जो है लीडिंग मुख्य जो है फोर्स के तौर पे उभरी है, लीडिंग हो गया नेतृत्व करने वाले फोर्स के तौर पे। ऑल्दो यद्यपि, ये थोड़ा गलत सेंटेंस टाइप हो गया है, इट, ये प्रेजेंट परफेक्ट में होगा, it has fallen, it has fallen short of achieving an outright majority, it has fallen short of, fall की थर्ड फॉर्म फॉलन होता है, गिरने के सेंस में लगाते हैं, लेकिन फॉलन शॉर्ट ऑफ हो गया, कम रह गई है, it has fallen short of, ये कम रह गई है, फॉलन शॉर्ट ऑफ कम रहना, अचीविंग प्राप्त करने के लिए, ये प्रपोजिशन ऑफ, ऑफ के बाद में, प्रपोजिशन के बाद में हम जो है या तो नाउन लगाते हैं या फिर वर्ब की इंग फॉर्म लगाते हैं, तो यहाँ इंग फॉर्म आ गई ऑफ अचीविंग, प्राप्त करने में, एन आउटराइट मेजोरिटी, एक क्लियर मेजोरिटी पाने में, क्लियर एक स्पष्ट मेजोरिटी पाने में जो है हैज फॉलन शॉर्ट ऑफ, कमी रह गई है, पीछे रह गई है, हैज फॉलन शॉर्ट ऑफ पीछे रह गई है, आउटराइट क्लियर मेजोरिटी पाने में। यहाँ पे एक वर्ड आया था Emerge, देखो वर्ब को देखो, Emerge उभरना, प्रकट होना, निकलना। अगर आपको Emerge पता है तो इसका नाउन बना सकते हो Emergence, ठीक है। पहले इसका एग्जाम्पल देखते हैं सेंटेंस में, न्यू स्पीसीज, जो नई स्पीसीज है, Emerge उभरी हैं as a result of evolution, evolution के परिणाम स्वरूप, एवोल्यूशन उत्पत्ति के परिणाम स्वरूप जो है नई स्पीसीज उभरी हैं। नेक्स्ट है the truth began to emerge, सत्य बिगेन टू Emerge, उभरने लगा, प्रकट होने लगा। यहाँ पे प्रकट होना ज़्यादा अच्छा होगा, प्रकट होने लगा, पास्ट इंडेफिनिट में बिगेन सेकंड फॉर्म में, प्रकट होने लगा आफ्टर अ थरा इन्वेस्टिगेशन, एक कंप्लीट पूर्ण इन्वेस्टिगेशन के बाद, एक पूर्ण थरा पूर्ण इन्वेस्टिगेशन के बाद। तो यहाँ पे Emerge वर्ब है, उभरना, प्रकट होना, निकलना, और इसका नाउन होता है Emerge का Emergence. अगर आपको मीनिंग भी नहीं पता हिंदी का तो केवल नाउन ध्यान रखो, Emergence. देखो इसमें Emergence नाउन। अब मीनिंग का जरूरी नहीं है आप हर मीनिंग को याद करो, कुछ आपको ध्यान रखो। Emerge जो होता है उभरना, प्रकट होना, निकलना। अब Emergence जो है वो उसका नाउन है। अब जरूरी नहीं है ये आपको मीनिंग याद हो, लेकिन थोड़ा जो है आप बस इतना ध्यान हो कि नाउन क्या है। वैसे इसका मीनिंग अगर निकालें तो उद्भव, उभार, प्रकट, उद्भव, कहीं से कोई चीज निकले तो। The emergence of new technologies, जो नई टेक्नोलॉजीज का जो Emergence है, उद्भव है, उत्पत्ति है, एवोल्यूशन है, हैज रेवोल्यूशनाइज, उसने रेवोल्यूशनाइज करा है, क्रांति, क्रांति में बनाया है द इंडस्ट्री, इंडस्ट्री को रेवोल्यूशनाइज करा है। ये थर्ड फॉर्म है, रेवोल्यूशनाइज करा है नई टेक्नोलॉजी की Emergence ने, उद्भव ने। इमरजेंट एडजेक्टिव है, उभरता हुआ, हुआ का सेंस आता है जनरली इमरजेंट एडजेक्टिव, प्रकट होता हुआ, विकसित होता हुआ। तो बस इतना ध्यान रखो, इमरजेंट एडजेक्टिव जरूरी नहीं है इसका आप मीनिंग याद करो। द इमरजेंट ट्रेंड्स, साफ पता लग गया, ट्रेंड्स तो पता ही होगा जो ट्रेंड चल रहा है, ठीक है। इमरजेंट जो ट्रेंड्स हैं, जो उभरते हुए ट्रेंड्स हैं इन द मार्केट, मार्केट में आर क्वाइट प्रॉमिसिंग, वो काफी क्वाइट, वो काफी प्रॉमिसिंग है, वो काफी अच्छे हैं। प्रॉमिसिंग यहाँ पे अच्छे के सेंस में कहेंगे हम। नेक्स्ट नाइन सेंटेंस, ये आप ट्रांसलेट करोगे। 2024 के चुनाव के बाद नई सरकार को आर्थिक सुधार पर ध्यान केंद्रित करना पड़ेगा। देखो पड़ेगा, इसका मतलब क्या हो गया, जो फ्यूचर परफेक्ट होता है उसमें टू लगा दो, मजबूरी बन जाएगी, will have to, shall have to, ये मजबूरी वाला हो जाएगा। जैसे तुम्हें पढ़ना पड़ेगा, you will have to study, मुझे जाना पड़ेगा, I shall have to go. तो यहाँ पे will have to, shall have to है वाला सेंटेंस है। पहले इसमें देखो वर्ब, वर्ब क्या है यहाँ पे, केंद्रित करना पड़ेगा तो अलग से will have to, shall have to लगाएँगे। केंद्रित करना, केंद्रित करने के लिए हम फोकस लगाते हैं। और ये जो केंद्रित करना है ये किसके लिए आया है, नई सरकार को, ये सब्जेक्ट हो गया। तो वर्ब जो है, ये जो वर्ब है केंद्रित करना, ये किसके लिए बना है, नई सरकार के लिए। तो यहाँ पे बनाते हैं नई सरकार को, the new government will have to focus, focus केंद्रित करना पड़ेगा, इतना बन गया, केंद्रित करना पड़ेगा नई सरकार को, will have to focus, केंद्रित करना पड़ेगा। अब आगे की जो बची हुई चीजें, आर्थिक सुधारों पर, ऑन इकोनॉमिक रिफॉर्म्स, 2024 के election के बाद फॉलोइंग द 2024 election, भाई फॉलोइंग की जगह आप क्या लगा सकते हो, आफ्टर भी लगा सकते हो, कहते हैं ना फॉलो मी, पीछे पीछे आओ, तो फॉलोइंग जो होता है वो आफ्टर के सेंस में हम यूज करते हैं। फॉलोइंग द 2024 election या आफ्टर द 2024 election, इस सेंटेंस को ध्यान रखिए। और खासकर फॉलोइंग जो यूज हुआ है वो आफ्टर के सेंस में यूज हुआ है, election के बाद। टेंथ, इस परिणाम का मतलब है भाजपा को सरकार बनाने के लिए अपने सहयोगों सहयोगियों पर निर्भर रहना पड़ेगा। देखो इस परिणाम का मतलब है, केवल इतना बनाओ प्रेजेंट इंडेफिनिट में, तो सिंपल सा सेंटेंस है इस परिणाम, दिस रिजल्ट या दिस आउटकम, आउटकम भी रिजल्ट होता है, मतलब है, मतलब होना क्या होता है मीन, प्रेजेंट डेफिनेट में सिंगुलर है, परिणाम तो सिंगुलर है, तो दिस आउटकम मीन्स या दिस रिजल्ट मीन्स, ठीक है, दिस रिजल्ट मीन्स कि दैट भाजपा को सरकार बनाने के लिए अपने सहयोगियों पर निर्भर रहना पड़ेगा। फिर मजबूरी आ गई फ्यूचर में, तो will have to shall have to वाला है, और यहाँ पे वर्ब क्या है, वर्ब है यहाँ पे निर्भर रहना पड़ेगा, will have to shall have to use करेंगे। निर्भर रहना क्या होता है, डिपेंड, और ये निर्भर रहना जो है किसके लिए आया, ये वर्ब किसके लिए बना है, ये बना है भाजपा, भाजपा को निर्भर रहना पड़ेगा, बस इतना बना लो पहले, फिर बाकी का बचा कुचा। भाजपा को निर्भर रहना पड़ेगा, तो BJP will have to depend. पहले बनाते हैं इस परिणाम का मतलब है दिस आउटकम या this result, singular outcome means present definite, present definite में वर्ब में हम एस लगा देते हैं, तो मीन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, इसमें एस लगा दिया मीन्स हो गया। इसका नाउन क्या होता है, मीनिंग, मीनिंग नाउन होता है अर्थ, मीनिंग अर्थ होता है, और मीन क्या हो गया यहाँ पे, मतलब होना। अगर इसका डिक्शनरी मीनिंग देखो तो मतलब होना, तो दिस आउटकम मीन्स, इस रिजल्ट का, इस परिणाम का मतलब है कि दैट बीजेपी को निर्भर रहना पड़ेगा, the BJP will have to depend, depend निर्भर रहना पड़ेगा ऑन, डिपेंड के बाद में ऑन लगाते हैं, अपने सहयोगियों पर, पर on its allies, allies, allies हो गया सहयोगियों, सहयोगियों के लिए एलाइज लगाया, सरकार बनाने के लिए, सरकार बनाने के लिए, के लिए टू फॉर्म, इन्फिनेटिव से जोड़ दिया, to form the government, government बनाने के लिए, या फिर फॉर, हम वो ऐसे बना सकते हैं फॉर फॉर्मिंग द गवर्नमेंट. इस सेंटेंस को देख लो आप, will have to shall have to वाले सेंटेंस है, लास्ट है इस सेंटेंस, इसके बाद मैं बस एक पैराग्राफ में आपको कराऊंगा, कंप्लीट हो जाएगा article. The election was contested over many social and economic issues. जो election था वो लड़ा गया, पास्ट एंड डेफिनेट का पैसिव वॉइस है, वॉज के बाद में थर्ड फॉर्म लगाइए, इसकी जगह हम कॉन्टेस्ट के, कॉन्टेस्टेड की जगह हम फॉट भी लगा सकते हैं, फाइट की थर्ड फॉर्म। फाइट की थर्ड फॉर्म क्या होती है, फॉट होती है।
फॉट जो election था वो लड़ा गया ओवर मैनी सोशल, कई सामाजिक और आर्थिक इश्यूज पे लड़ा गया। तो election लड़ा गया, कंटेस्टेड ओवर लड़ा गया, fought over many social and economic issues, कई सामाजिक, कई सामाजिक और इकोनॉमिक इश्यूज पे। The Congress focus on constitutional values, apostrophe S में कई बार क्या होता है कि हम जो अपोस्ट्रोफी एस के बाद में इसमें एस होता है तो जरूरत नहीं होती हम एस को लगाएं, तो हम हटा भी सकते हैं, केवल अपोस्ट्रोफी को लगा सकते हैं। The Congress focus on constitutional values, Congress का जो फोकस है, का अपोस्ट्रोफी में कांग्रेस का जो फोकस है कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज, कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज के ऊपर, संवैधानिक वैल्यूज के ऊपर, एंड सोशल वेलफेयर और सामाजिक जो वेलफेयर है, भलाई की चीजें, अपील्ड पास्ट इंडेफिनिट में सेकंड फॉर्म में अपील्ड, अपील करी, ऊपर वाला भी पास्ट इंडेफिनिट का पैसिव वॉइस था, यहाँ पे पास्ट इंडेफिनिट का एक्टिव वॉइस है, सेकंड फॉर्म है। अपील्ड टू मैनी वोटर्स, कई वोटर्स को अपील करा है। थोड़ा देख लो कॉम्प्लिकेटेड है। कांग्रेस का जो फोकस है कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज और सोशल वेलफेयर पर, ये पूरा का पूरा सब्जेक्ट है, यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा सब्जेक्ट है, पूरा सब्जेक्ट है। और अब वर्ब आया अपील टू, उसने जो है अपील करा है, अट्रैक्ट करा है, अपील माने अट्रैक्ट करा है मैनी वोटर्स, कई वोटर्स को। President Draupadi Murmu, president Draupadi Murmu has invited, बुलाया है नरेंद्र मोदी को फॉर्म द नेक्स्ट, अगली सरकार, टू फॉर्म द, अगली सरकार बनाने के लिए, फॉर्म, अगली सरकार बनाने के लिए प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने नरेंद्र मोदी को इनवाइट कराया। Speaking on the occasion mister Modi said that, ये स्पीकिंग ऑन द ओकेजन से सेंटेंस स्टार्ट करा है, ये प्रेजेंट पार्टिसिपल में बने हैं। एक सिंपल सा सेंटेंस है, चोर को देखकर, कर वाले, चोर को देखकर मैं भाग गया। तो सीइंग, चोर को देखकर, शेर को देखकर, थोड़ा अजीब हो गया, शेर को देखकर मैं भाग गया। Seeing the lion I ran away, past indefinite. तो चोर, शेर को देखकर, शेर को, शेर को देखकर, seeing the lion I ran away. इसी तरीके से ये है स्पीकिंग ऑन द ओकेजन, अवसर पर बोलते हुए, दा जो है वो इसका सेंस दे रहा है, दिस का सेंस दे रहा है, डेफिनेट है, दिस का सेंस दे रहा है। इस अवसर पर, दिस ओकेजन, इस अवसर पर बोलते हुए, हुए का सेंस भी आ जाता है, इस अवसर पर बोलते हुए स्पीकिंग, ठीक है, प्रेजेंट पार्टिसिपल में mister Modi said that, past indefinite में मिस्टर मोदी ने कहा दैट म्यूचुअल ट्रस्ट, पारस्परिक विश्वास, म्यूचुअल पारस्परिक विश्वास, म्यूचुअल होता है पारस्परिक और ट्रस्ट क्या हो गया विश्वास, नाउन है। Was at the core of this alliance, वो इस अलायंस गठबंधन का कोर है, आधार है, कोर, वो इस गठबंधन का अलायंस, अलायंस नाउन है, वो इस गठबंधन का आधार है, कोर। कोर क्या होता है, जैसे हम कहते हैं अर्थ का कोर, तो क्या होता है मेन पार्ट, जो बीच का बिल्कुल कोर होता है, बीच का पार्ट होता है अर्थ का, उसे कोर कहते हैं। यहाँ पे क्या आधार, बेसिस, बेस है, इस अलायंस का बेस है। अलायंस नाउन है और इसका वर्ब जो होता है वो होता है अलाई होता है, ठीक है।
दिस मार्क्स अ चेंज, ये एक चेंज है। मार्क्स जो होता है निशान लगाना होता है, इसका हिंदी में मतलब निकालना है तो थोड़ा अलग बैठेगा। ये एक बदलाव है, चेंज यहाँ पे नाउन है, चेंज नाउन है, और इससे पहले हमने जो है आर्टिकल ए लगा दिया। दिस मार्क्स ये एक बदलाव का मार्क है, एक प्रतीक है। फ्रॉम सिंगल पार्टी रूल, एक पार्टी रूल से कोलिशन गवर्नमेंट की तरफ जो है ये एक बदलाव है। तो स्टूडेंट्स पूरा आर्टिकल कंप्लीट हो गया, कुछ सेंटेंस मैंने आपको ट्रांसलेट भी कराया। उम्मीद करूंगा आपको अच्छे तरह समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.